दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr.CBSingh। दोस्तों ढेर सारे प्रश्न एक्चुअली आप लोग लगातार मुझसे पूछते हैं और मैं भी कोशिश करता हूं कि Dairy farming में जो इम्पोर्टेंट जो टॉपिक्स हैं, जो ज़रूरी बातें हैं, वो आप तक सही सटीक और साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचे। तो दोस्तों इस वीडियो को इस प्रारंभ करने के पहले एक मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। वीडियोस जो भी मैं इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाता हूं उसे ज़्यादा से ज़्यादा farmers तक शेयर करें। इस इस एक्चुअली वीडियो में मैं कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न कवर करूंगा, तो मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है कि आखिरी प्रश्न आपके काम का हो और आपकी जो क्वेरी हो उसका आंसर हो। तो दोस्तों पहला प्रश्न हम लेते हैं, ये हैं अजय पुनिया और इन्होंने पूछा है, डॉक्टर साहब मैं दिन में तीन बार पानी पिलाता हूँ, सुबह सात बजे, दोपहर दो बजे और शाम को सात बजे। क्या मुझे रात को भी पानी पिलाना चाहिए? आ, पुनिया जी, एक्चुअली पानी जो है आ, उसका बहुत बड़ा रोल है डेयरी में, मिल्क प्रोडक्शन में। आ, और एक्चुअली जो आ, मैं हमेशा बोलता हूँ कि कई बार ऐसा होता है कि आप लोग Feeding बहुत अच्छी कराते हैं, आ, उस पर बहुत सारा खर्चा करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पानी पिलाने में हमारे आ, जो farmers हैं वो कुछ ना कुछ कमी छोड़ देते हैं आ, और उसकी वजह से उसका मिल्क प्रोडक्शन आ, कम आ, रह जाता है उस एनिमल का, और उसको दूसरी भी प्रॉब्लम्स आती हैं। याद रखिए पानी जितना ज़्यादा से ज़्यादा अवेलेबल आप कराएंगे, क्योंकि जो दूध का जो प्रोडक्शन है उसमें आपको पता है चार से पाँच लीटर पानी की आवश्यकता होती है एक लीटर दूध के उत्पादन के लिए। तो आप कोशिश करिए उसको, आप अगर सुबह शाम दोपहर पिला रहे हैं तो कोशिश करिए उसको रात को भी पानी पिलाएं। स्पेशली मिल्किंग के बाद और Feeding के टाइम उसको पानी की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। और आ, मैं हमेशा बोलता हूँ कि पानी एक्चुअली स्पेशली गर्मियों में ये टेम्परेचर रेगुलेशन का काम करता है, उसका टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। तो पानी की कोई कमी मत छोड़िए, कोशिश करिए कि उसको चौबीस घंटे के लिए पानी उपलब्ध हो। और आजकल बहुत सारे farmers को मैंने देखा है वो Feeding के साथ साथ उसके पानी की व्यवस्था भी साथ में वहीं पे वो लोग करते हैं। तो ये आप याद रखिए, पानी जितना ज़्यादा पिलाएंगे एनिमल आपका उतना स्वस्थ रहेगा, मिल्क प्रोडक्शन उतना आपको ज़्यादा मिलेगा। दूसरा जो प्रश्न है वो है प्रेमा भक्ति संघ से इन्होंने पूछा है, बाईपास फैट आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कृत्रिम गर्भाधान के बाद रेगुलर कर सकते हैं या कुछ दिन रुक कर उसको देना चाहिए बाईपास फैट। दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था अभी इसके पहले बाईपास फैट पर, और मैंने आप लोगों को उसके कुछ फ़ायदे बताए थे एनिमल्स में। तो आप इसको, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं, आप हमेशा इसको यूज़ कर सकते हैं एआई के बाद।
जो आपने पूछा है कि क्या हम एआई के बाद उसको तत्काल यूज़ कर सकते हैं, तो यस, आप बिल्कुल उसको यूज़ कर सकते हैं, उसके आपको बेनिफिट मिलेंगे। मिल्क प्रोडक्शन भी उसका बना रहेगा ज़्यादा दिन तक और उसका हेल्थ भी इम्प्रूव होगा, तो आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो प्रश्न है वो ये है यादव अमरजीत चौधरी जी का, और इन्होंने जो पूछा है वो है सर मुर्रा नस्ल की जो भैंस होती है उसका फैट कितना होता है। तो यादव जी मैं आपको बता दूं कि जो भैंस है, जो मुर्रा नस्ल की जो भैंस होती है उसका जो फैट परसेंटेज है वो औसत उसका 6.5 टू 9 परसेंट के आसपास, साढ़े छः प्रतिशत से 9 प्रतिशत तक उसका फैट होता है। और ये डिपेंड करता है कि वो कौन सी मिल्किंग स्टेज में है। जब वो ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन उसका पीक पर होता है तो उस उस टाइम पे फैट थोड़ा सा उसका कम होता है, 6.5 जो मैं बता रहा हूँ। और जब वो ड्राई होने की अवस्था में पहुँचती है, जब वो ड्राई होने लगती है, मिल्क प्रोडक्शन कम होता है, उस टाइम पे 9 परसेंट तक भी देखा गया है। तो साढ़े छः से नौ प्रतिशत उसका फैट परसेंट आराम से मिल जाता है। और उसके बाद जो प्रश्न है वो है गुरदीप कुमार जी, इन्होंने पूछा है सर किस क्वांटिटी में बाईपास फैट यूज़ करना चाहिए। Gurdeep ji, bypass fat actually मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप जो हाई यील्डिंग एनिमल्स हैं जिनका ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन है, 15-20 लीटर से ऊपर है, आप वहाँ पे उसको जब भी वो मिल्क प्रोडक्शन में हो एनिमल, और स्पेशली जो स्टार्टिंग के 90 डेज़ होते हैं और काविंग के पहले के 20 से 21 दिन मैं बोलता हूँ, तो जो मैंने आपको बताया भी है उस वीडियो में कि एक से एक सौ इक्कीस, एक सौ ग्यारह दिन का जो फार्मूला है, 111 दिन आप याद रखें, मतलब जनने के 21 दिन पहले से और बाद के 90 डेज़ तक आप उसको कंटिन्यू दे सकते हैं। और उसका जो, जो क्वांटिटी है वो आप 200 ग्राम पर डे पर एनिमल आप उसको दे सकते हैं। तो वहाँ पे उस आपको मिल्क प्रोडक्शन भी ज़्यादा मिलेगा और नेगेटिव एनर्जी बैलेंस के कारण जो मेटाबॉलिक डिसीजेज़ होती हैं, जो बीमारियाँ होती हैं, उनसे भी आपका पशु बचा रहेगा। उसके बाद ये हैं अर्जुन यादव और इन्होंने पूछा है सर एच एफ काउ में गर्मी में मिल्क में एस एन एफ कम क्यों हो जाता है। बहुत ही अच्छा आपने प्रश्न पूछा है अर्जुन जी। और मैं आपको बताऊं, बहुत सारे फार्मर्स जिनके पास स्पेशली एच एफ काउ में बहुत ज़्यादा हीट स्ट्रेस की प्रॉब्लम आती है गर्मियों में, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है और जब ह्यूमिडिटी और बढ़ जाती है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, मिल्क प्रोडक्शन उसका नीचे आ जाता है, उसका फैट और एस एन एफ नीचे आ जाता है क्योंकि स्ट्रेस में एनिमल होता है। और मैं आपको बता दूं, आपने पूछा क्यों ऐसा होता है, तो सबसे पहले जब भी वो एनिमल स्ट्रेस में जाता है, स्पेशली हीट स्ट्रेस में जाता है, टेम्परेचर बढ़ने के कारण गर्मियों में, तो वो कोशिश करता है टेम्परेचर को रेगुलेट करने का, अपने आप को कंफर्ट करने का। तो उसकी जो एनर्जी जो प्रोडक्शन में यूज़ होना चाहिए वो एनर्जी को वो अपनी बॉडी को कंफर्ट करने के लिए उस टेम्परेचर को रेगुलेट करने में उसको यूज़ कर लेता है उस एनर्जी को। और ये बहुत, क्योंकि उस टाइम पे ड्राई मैटर इनटेक भी नीचे आ जाता है, मतलब वो खाना पीना भी कम कर देता है। और आपने देखा होगा वो ज़ोर ज़ोर से हाँफता है अपने आप को मेंटेन रखने के लिए, आराम में रखने के लिए। और एनर्जी का जो जो डाइवर्सन होता है, जो जो एक्चुअली प्रोडक्शन में जो एनर्जी यूटिलाइज होनी चाहिए वो डाइवर्ट हो जाती है उसकी टेम्परेचर रेगुलेशन के लिए। तो ये प्रॉब्लम होती है, इसके कारण उसका मिल्क प्रोडक्शन भी नीचे चला जाता है और फैट एस एन एफ भी उसका कम हो जाता है। तो आपको बस कोशिश ये करनी कि उस एनिमल को आराम में रखना है, हीट स्ट्रेस से बचाना है। किस तरीके से बचाना है इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, आप जाकर देखिए कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जिनको आप फॉलो कर सकते हैं, किस तरीके से उसका ड्राई मैटर इनटेक आप बढ़ा के रख सकते हैं, कौन-कौन से आपको Feeding में उसके चेंजेस करने हैं, आ, उसकी हाउसिंग में चेंजेस करने हैं, वो उस पर भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है। आप देखिए, यही कारण है कि उसका गर्मियों में फैट, एस एन एफ और मिल्क प्रोडक्शन नीचे आ जाता है। उसके बाद हैं ये अनिल कुमार जी हैं और इन्होंने पूछा, sir please tell us the side effects of bypass fat. Bypass fat के कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है। इफ़ अगर हम लंबे समय तक उसको यूज़ कर सक करते हैं तो डाइजेशन पर कोई उसका गलत इफ़ेक्ट तो नहीं आता है। Anil Kumar ji, actually bypass fat एक बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, अभी तक उसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, हमेशा वो फ़ायदेमंद है क्योंकि वो रूमेन को बाईपास कर जाती है, आ, कर जाता है वो फैट, और आ, हमेशा उसके फ़ायदे ही नज़र आए हैं क्योंकि वो माइक्रोब्स को सेव करके उस एनिमल की रिक्वायरमेंट को पूरा कर देता है, रूमेन को बाईपास कर जाता है और वो बहुत फ़ायदा है। और अभी देख रहे होंगे जैसे जैसे लोगों को उसकी अवेयरनेस आ रही है, लोगों को पता चलता है, वैसे वैसे बाईपास फैट का चलन बढ़ता जा रहा है। तो आप बेफिक्र होकर यूज़ करें क्योंकि इसके फ़ायदे हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो उसके बाद दोस्तों एक जो प्रश्न है ये हरविंदर सिंह जी हैं और इनका जो प्रश्न है इन्होंने ये पूछा है, sir after how many days cow reaches her peak milk capacity. इन्होंने ये पूछा है कि जो गाय है वो काविंग के बाद, जनने के बाद, ब्याने के बाद कितने दिन बाद अपनी अधिकतम मिल्क प्रोडक्शन की क्षमता पर पहुंच जाती है। काविंग के बाद वो जब उसका मिल्क प्रोडक्शन बढ़ता है, आप लोगों ने देखा होगा, तो वो कितने दिन लेती है उस टाइम पे। तो हरविंदर सिंह जी, एक्चुअली जो गाय है जनने के बाद लगभग दो हफ्ते से चार हफ्ते के अंदर वो अपने मिल्क का जो पीक है वो अचीव कर लेती है। मैक्सिमम केसेस में अगर आपने Feeding सही है और आपने उसका मैनेजमेंट सही किया है तो वो दो हफ्ते से चार हफ्ते में, मतलब पंद्रह दिन से एक महीने के अंदर में वो पीक अचीव करनी चाहिए और कर लेती है, अगर वहाँ आपने प्रॉपर उसका Feeding का मैनेजमेंट किया हुआ है तो। आ, दोस्तों एक्चुअली मैं हमेशा जो बात करता हूँ कि आप किस तरीके से मिल्क प्रोडक्शन बढ़ाएं और किस तरीके से उस जो मिल्क प्रोडक्शन के लिए जो आप खर्चे करते हैं उनको किस तरीके से कम करें। इस चैनल के माध्यम से मैंने हमेशा कोशिश की है और आप लोगों ने भी उसी तरीके से इस चैनल को बहुत ज़्यादा आपने सपोर्ट किया है, लगातार इसको सब्सक्राइब किया है, बहुत ज़्यादा फेमस हो रहा है ये चैनल। और Dairy Industry में मेरा भी यही टारगेट है कि हमेशा एक सही तरीके से सही इन्फॉर्मेशन, सटीक इन्फॉर्मेशन आपकी लैंग्वेज में और एक साइंटिफिक बेस के साथ आप तक कैसे पहुंचाऊं। तो आप लोग प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है इस चैनल से। तो अपने कमेंट्स के साथ मुझे ज़रूर से अवगत कराएं। आपको जो भी अगर आपके सजेशन हैं, प्रश्न हैं, तो कमेंट्स में जाकर, कमेंट बॉक्स में जाकर उसको टाइप ज़रूर करें। जय हिंद दोस्तों।